धन्यवाद सभापती मौदे जो आपने मुझे मोशन अंडर रूल 342 के अंतरगत माननेवित मंत्री श्रीमती निल्मिला सीतार मन्जी के द्वारा लाए गए श्वेत पत्र पर बोलने का समय दिया हमारा परम् सोभागय सभापती मौदे के 17 लोकसभा के अंतिम सेशन में आंतिम दिन की पूरव संध्या पर हमें जो आज बोलने का मोका मिल रहे हैं और ये भी हमारा परम सोभागया सभापती मौध है कि हमें पुरानी लोकसभा में भी और जो नई जो हमारी ये परिसर है इसमें पवित्र सेंगोल के उपस्थिती में हमें बोलने का मौका मिल रहा है। जो 10 साल पहले सरकार में जो काम किये थे और इसके साथ साथ आयकर विभाग में काम करने के लिए जिसतरें से जो उसतरें के जो अनुभाव थे उन दोनों को मैं एक बार सदन के सामने रखना चाहती हूँ कि एक आम नागरिक के तौर पर सभापती मौध है मुझे ध्यान है कि उस समय में जो कोईला मंत्री थे तो वो कोईला मंत्री जिसतरें से कोईला के घुटाले के अंदर सनलिप्त थे और इसके साथ साथ जो है उन्होंने जिसतरें की टिपणी उस समय में महिलाओं के उपर कही थी कि शादी जितनी पुरानी हो जाती है उतनी बेकार हो जाती है इस कुछ इस तरह से जो है इनके साथ भी होता इसके सासत मैं कहना चाहती हूँ सभापती मौदे कि जिस तरह से जो पिछली सरकार ने जिस तरह के घोटाले हुए हैं तो उसमें मान्य परधान मंत्री जी ने जब शपत ली थी तो उनसे किसी ने पूछा था कि आपकी क्या हुए हैं जिस तरह कि उनके टिपणिया रही हैं मुझे लगते कि जो मुवीज बनाने वाले उनके डिरेक्टर प्रोडूसर को अच्छा मसाला मिल जाता है आपने देखा होगा कि पहले किस तरह की नेताओं की छवी होती थी और युवा तो खास कर जो है वो पॉलिटिक्स जो है वो बन सके और जिस तरह से युवाओं के अंदर जो है मानिया परधान मंत्री जी को लेकर उत्सा है वो अपना रोल मोडल मानते हैं मानिया परधान मंत्री जी को और आज कितने युवा ऐसे हैं जो राजनीती के अंदर आना चाहते हैं तो इसलिए मैं कहना चाहती तो आप चाहे इसमें किसानों की बात करें जिस तरह से जो परधान मंतरी संबान निधी के तहट उनको 2,80,000 करोड रुपया जो हमारे किसान भायों को खास कर अगर मैं अपने सिरसा लोकसभा की बात करूं तो 30,000 करोड का प्रीमियम देने के बाद और उनको 1,500,000 करोड के कर जो है उनको पैसा वापिस मिला है और इसके साथ-साथ-विक्सित-भारत-संकल-प्यात्रा की मैं जिकर करना चाहूंगी मानी है सभापती मौदे कि विक्सित-भारत-संकल-प्यात्रा ने किस तरह से एक saturation level लाने के लिए ठिटूरती ठंड के अंदर अधिकारियों को जो है वो बाहर गाउं-गाउं बर जाने के लिए मजबूर कर दिया मैंने खुद बहुत से जो विक्सित-भारत-संकल-प्यात्रा है उसमें मैंने पार्टी स्पेट किया और इसमें मैं माननी है मुख्यमं कार्ड के तहत जो है वापन उनको कार्ड मिले और इसके साथ सबापती मौदे मैं यह कहना चाहती हूँ कि वहाँ कर दो मिनिट के लिए जिस तरे का काम जो है हमारी सरकार ने किया है और एक मतिवारी जी की बात सुन रही थी तो वो कह रहे थी कि बार इंग के उपर बात कर कोई आपको नहीं देता तो इसके सासा आप मैं कहना चाती हूं सभापती मौदे कि कॉंग्रेस के जो पूर अध्यक्ष हैं वो आजकल जो यात्रा पर जा रहे हैं पिछले पांच राजियों में जो विधान समा चुनाओ के दोरान एक प्रेस कॉंफरेंस के दोरान वो कह रहे जो हैं वो चुनाओ मोड में जा रहे हैं सभी कारेकरताओं से कहना चाहती हूं कि जीतेंगे हम ये वादा करो कोशिश हमेशा ज्यादा करो किसमत भी रूठे पर हिम्मत न तूटे मजबूत इतना इरादा करो अब की बार बहुत-बहुत धन्यवास अब प्रण्यवाद स् तरी विजा हास्ता स्वेट पत्र